Friends, good morning. Stations and places में आप सभी लोगों का वेलकम करता हूँ आपके अपने इस यूट्यूब के चैनल में। आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे UTS app के द्वारा रिचार्ज कैसे करते हैं, यानी कि UTS app में जो वैलेट होता है उसको कैसे रिचार्ज किया जाता है। पहले तो आप लोग मोबाइल में UTS app को खोलेंगे, फिर यहाँ पर लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद आप लोग क्या करेंगे, नेक्स्ट पेज पर पहुँच जाएगा। जब जो पहला पेज होता है तो यहाँ पर देखिए हमने लॉगिन किया, ये देखिए। तो यहाँ पर लॉगिन करने के बाद हम आप लोगों को री वैलेट दिखा रहे हैं कि मेरा जो री वैलेट है, रिचार्ज वैलेट बैलेंस, वो आठ रुपये है। और मैं आप लोगों को अब ये भी दिखाता हूँ कि हिस्ट्री में मैंने कब कब रिचार्ज कराया था। तो इस तरह से मई में, फरवरी में, इसके अलावा दिसंबर में मैंने रिचार्ज कराया था। तो पहले सौ रुपये पे पाँच रुपये एक्स्ट्रा मिलते थे, इस समय सौ रुपये पे तीन रुपये एक्स्ट्रा मिलते हैं। तो चलिए थोड़ा सा और आगे हम आप लोगों को बताते हैं कि रिचार्ज कैसे करेंगे। तो सबसे पहले आप लोग रिचार्ज वैलेट पे क्लिक करिएगा। रिचार्ज वैलेट पे जैसे ही आपने क्लिक किया तो देखिए रिचार्ज अमाउंट पूछ रहा है। ये रिचार्ज अमाउंट सौ रुपये के गुणक में होना चाहिए, यानी सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, कम से कम सौ और ज़्यादा से ज़्यादा दस हज़ार रुपये। तो यहाँ पर सौ रुपये हमने डाल दिया, रिचार्ज पे क्लिक किया। फिर ऊपर भी आप लोगों को दिखाई पड़ रहा होगा करंट बैलेंस आठ रुपये। तो ये आठ रुपये तो इसमें जुड़ेंगे ही। तो देखिएगा हम अगले पेज पर पहुंच गए कि किसके द्वारा हमको रिचार्ज करना है। यहाँ पर पेटीएम दिया है, मोबी क्विक दिया है, फ्री चार्ज दिया हुआ है। तो हम पेटीएम के ज़रिए रिचार्ज करेंगे। अगर आप लोगों को सुविधाजनक मोबी क्विक के द्वारा लगता है या फ्री रिचार्ज के द्वारा, सॉरी फ्री चार्ज के द्वारा लगता है, तो आप लोग जैसे चाहे वैसे रिचार्ज कर सकते हैं। चूँकि मेरे पेटीएम पे आईडी बनी है तो इस वजह से मैं पेटीएम से रिचार्ज करूँगा। तो चलिए पेटीएम पे क्लिक करते हैं। साहब तो मैं यहाँ नीचे दिखा रहा है कि किस तरह से कितना चार्जेस पड़ेगा। तो यहाँ पर मैंने अपना पेटीएम नंबर डाल दिया, जो मोबाइल नंबर मेरा पेटीएम में पड़ा हुआ था। तो यहाँ पर पेटीएम में मोबाइल नंबर डालने के बाद हमने प्रोसीड पे क्लिक कर दिया। अब यहाँ पर आपका ओटीपी आएगा, जो आपका पेटीएम में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा। उस ओटीपी को यहाँ पर आप डाल देंगे, फिर वेरीफाई पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर लिखा हुआ है डू नॉट शेयर ओटीपी, किसी भी प्रकार का ओटीपी किसी से शेयर ना कीजिए। तो हमने ओटीपी को देखा और उस कॉलम में भर दिया जहाँ पर भरना चाहिए था। और सबसे ज़रूरी बात यह है कि यहाँ पर लोकेशन ज़रूर ऑन रख के रखिएगा। और यहाँ पर मैंने ओटीपी डाल दिया और वेरीफाई कर दिया, तो ये सीधे नेक्स्ट पेज पर ले गया। अगर आप लोगों का पेटीएम में बैलेंस ऐड होता तो ऑटोमेटिकली वहाँ से डिडक्ट कर लेता। अगर आप लोग चाहें तो भीम यूपीआई आईडी से भी यहाँ पर यूपीआई आईडी डालकर पे हंड्रेड कर देते, तब भी कट जाता। लेकिन मैंने यूपीआई आईडी से नहीं किया, सीधे मैंने जो मेरा डेबिट कार्ड है मैंने उसी से ही रिचार्ज कर लिया। तो चलिए वापस चलते हैं पीछे के पेज पर, थोड़ा सा समझाने के लिए हम आगे आए थे। अब यहाँ पर देखिएगा जो आईडीबीआई बैंक कार्ड है रुपए का, मैंने इस पर क्लिक किया और सीवीवी नंबर जो कार्ड के पीछे तीन अंक दिए होते हैं उसको डाला और पे हंड्रेड रुपीज़ कर दिया। चूँकि पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को ऐप में रजिस्टर करने और टिकट बुक करने का तरीका बताया था, तो आज रिचार्ज करने का तरीका बता रहा हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए, ये आईडीबीआई के पेज पर ले गया। यहाँ पर ओटीपी आप लोगों को डालना है, उसके बाद सबमिट कर देंगे तो ये जो आपका वैलेट है वो रिचार्ज हो जाएगा और उसमें बैलेंस आ जाएगा। यानी कि सौ रुपये पे एक सौ तीन रुपये मिलेंगे और पहले का मेरा आठ रुपये का बैलेंस था तो टोटल मेरा हो गया एक सौ ग्यारह रुपये। तो यहाँ पे देख सकते हैं सक्सेस हो गया है और मेरा जो रिचार्ज वैलेट बैलेंस है वो एक सौ ग्यारह रुपये हो गया है। तो एक सौ ग्यारह रुपये कैसे हुआ मैंने आप लोगों को बता दिया, हिस्ट्री भी आप लोगों को दिखा दी कि किस तरह से कितना बैलेंस कब मैंने डाला, कब कब रिचार्ज कराया। तो इस तरह से ये जो UTS app का वैलेट है इसको आप रिचार्ज कर सकते हैं डेबिट कार्ड के द्वारा भी, क्रेडिट कार्ड के द्वारा भी, भीम यूपीआई के द्वारा भी, पेटीएम के द्वारा भी, फ्री चार्ज के द्वारा भी, मोबीक्विक के द्वारा भी। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को दी हुई जानकारी और वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अगले वीडियो में मिलेंगे एक नई अपडेट, एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए फ्रेंड्स, जय हिंद, जय भारत।